दोस्तों, ज़्यादातर लोग अपनी कार की एक समस्या से ज़्यादा परेशान रहते हैं और वो समस्या है जल्दी टायर घिसने की। यानी मेरी गाड़ी का आगे का टायर जल्दी क्यों घिस रहा है या मेरी गाड़ी का पीछे वाले टायर जल्दी क्यों घिस रहे हैं, मेरी गाड़ी के टायर जल्दी क्यों घिस जाते हैं, इसका क्या कारण होता है, क्या वजह होती है, वही वजह आज हम इस वीडियो में जानेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं लीला सिंह, आपकी कार का व्हील अलाइनमेंट एक्सपर्ट, और आप देख रहे हैं YouTube channel alignment guru. तो सबसे पहले जानते हैं कि टायर क्यों घिसता है। तो देखिए दोस्तों, टायर एक रबर पार्ट है और जब हमारी गाड़ी चलती है तो टायर और रोड के बीच में एक फ्रिक्शन पैदा होता है, एक घर्षण होता है। यानी रोड से टायर हमारा रगड़ कर चलता है और उस रगड़ कर चलने से टायर धीरे धीरे घिसने लगता है। और ये यही फ्रिक्शन, यही घर्षण जब ज़्यादा टायर पर पड़ता है, ज़्यादा होता है, तो टायर हमारा जल्दी जल्दी घिसने लगता है। तो टायर पर घर्षण या फ्रिक्शन ज़्यादा क्यों होता है, उसकी क्या वजह होती है? तो सबसे पहली जो वजह है टायर जल्दी घिसने की, वो है गाड़ी का व्हील अलाइनमेंट। व्हील अलाइनमेंट अगर आपकी गाड़ी का सही नहीं है तो हमारी गाड़ी के टायरों पर फ्रिक्शन ज़्यादा होगा और टायर जल्दी घिसने लगेगा। अब व्हील अलाइनमेंट क्या होता है और इसको कैसे करते हैं, इसके ऊपर मैंने काफ़ी वीडियो बनाई हुई है, वो वीडियो आप देख सकते हैं। तो बेसिकली व्हील अलाइनमेंट में क्या होता है कि हमारे जो टायर के एंगल होते हैं, जो हमारा टायर गाड़ी में फिट होता है, उसमें जनरली तीन एंगल होते हैं जो व्हील अलाइनमेंट में हमें सेट करने पड़ते हैं। सबसे पहला एंगल होता है कास्टर एंगल। अभी कास्टर एंगल क्या होता है? कास्टर एंगल बेसिकली स्टीयरिंग का एंगल होता है। यानी हम टायर को साइड से देखें तो हमारा जो टायर है वो कितना आगे है या कितना पीछे है, स्टीयरिंग आगे की तरफ है टायर या हमारा जो टायर पीछे की तरफ है, उसको बोलते हैं कैस्टर एंगल। और इससे टायर पर घिसने पर तो कोई ज़्यादा फ़र्क पड़ता नहीं है, लेकिन इसके सही ना होने से हमारी जो हैंडलिंग है उस पर ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। तो इस वैसे इसकी एडजस्टमेंट कुछ ही गाड़ियों में होती है और जिसको हम एडजस्ट कर सकते हैं, और ये जो एंगल है वो फिक्स रहता है। दूसरा जो एंगल होता है वो होता है camber एंगल।
Camber angle क्या होता है? कैम्बर एंगल जब टायर को हम सामने से देखते हैं, गाड़ी को सामने से देखते हैं, तो टायर अंदर की साइड मुड़े हुए हैं ऊपर से या बाहर की साइड मुड़े हुए हैं, उसको बोला जाता है कैम्बर। जब टायर अंदर की साइड मुड़ा होता है तो वो होता है नेगेटिव कैम्बर और इसको माइनस में भी कह सकते हैं। और जब टायर बाहर की तरफ मुड़े होते हैं ऊपर से तो उसको बोलते हैं पॉजिटिव कैम्बर और इसको प्लस में भी बोला जाता है। अब इससे टायर क्यों घिसता है कि जब टायर हमारा अंदर की तरफ मुड़ा होगा बाहर से, यानी अंदर की तरफ मुड़ा होगा, तो टायर के इस हिस्से पर ज़्यादा फ्रिक्शन होगा, ज़्यादा लोड पड़ेगा, जिससे हमारा अंदर की साइड वाला टायर जल्दी घिसने लगेगा। वहीं अगर टायर हमारा बाहर की साइड मुड़े हुए हैं ऊपर से, तो हमारे गाड़ी के टायर पर बाहर के किनारे पर ज़्यादा फ्रिक्शन होगा और टायर बाहर की तरफ से घिसने लगेगा। तो गाड़ियों में ये ज़्यादातर एडजस्ट नहीं होता है, कुछ गाड़ियों में इसकी एडजस्टमेंट होती है और उससे हमें एडजस्ट करके इस टायर घिसने की समस्या को सॉल्व कर सकते हैं। दूसरा जो एंगल होता है जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है वो होता है टो एंगल, और इसी एंगल को हम अपनी व्हील अलाइनमेंट में ज़्यादातर सेट करते हैं। बाकी के जो दो एंगल है मार्केट में आपको एडजस्ट नहीं करते हैं, एडजस्टमेंट उसमें है या नहीं है तब भी एडजस्टमेंट नहीं करते हैं और टो एंगल को ही एडजस्ट करते हैं। और ये जो एडजस्टमेंट है हमारी स्टीयरिंग की जो टाई रॉड है उससे एडजस्ट किया जाता है। अब ये टो एंगल हमें दिखता कैसे है टायर में, तो जब टायर को ऊपर से देखें तो हमारे टायर बाहर की तरफ फैले हुए हैं या हमारे टायर अंदर की तरफ झुके हुए हैं, उसको बोला जाता है टो एंगल। अगर हमारा टायर बाहर की तरफ झुके हुए हैं तो उसको बोलेंगे टो आउट, और इसको हम माइनस में भी बोल सकते हैं। और जब टायर अंदर की तरफ मुड़े होंगे तो उसको बोलेंगे टो इन, और इसको हम प्लस में भी बोल सकते हैं। नेगेटिव टो या पॉजिटिव टो ऐसे भी बोल सकते हैं। अब इसके आउट होने से टायर कैसे घिसता है, जब हमारा टायर बाहर की तरफ फैला होता है तो हमारे टायर पर अंदर की साइड से ज़्यादा फ्रिक्शन होता है। जैसे ये बाहर की तरफ टायर हमारा मुड़ा हुआ है तो अंदर वाला जो किनारा है वो जल्दी घिसने लगता है, क्योंकि जब हमारी गाड़ी का व्हील घूमता है तो टायर अंदर की तरफ सीधा होने की कोशिश कर, करता है, जिससे अंदर की साइड से ज़्यादा उस पर लोड पड़ता है और अंदर की साइड से घिसने लगता है। वहीं जब टायर अंदर की तरफ होता है तो हमारी गाड़ी का टायर बाहर से जल्दी घिसने लगता है, यानी टायर जो व्हील है वो बाहर की तरफ सीधा होने की कोशिश करता है, जिससे बाहर वाले किनारे पर ज़्यादा फ्रिक्शन होता है और बाहर से टायर घिसने लगता है, यानी अंदर से बाहर की तरफ घिसेगा, इसमें बाहर से अंदर की तरफ घिसेगा। तो ये एंगल तो हम सेट करते हैं व्हील अलाइनमेंट में और इसको एडजस्ट करके टायर घिसने की समस्या को ख़त्म किया जा सकता है। इसके बाद दूसरा जो रीज़न होता है वो होता है टायर रोटेशन का। टायर रोटेशन क्या है और इसको कैसे करते हैं, इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाई हुई है, उसमें आप देख सकते हैं। जैसे आप पुराने ज़माने में लोगों को देखा होगा कि अपने टायर की साइड को पलटी करके चला लेते थे, यानी साइड टायर अंदर से घिस गया तो उसको पलट के अंदर वाली साइड बाहर कर दी तो फिर वो दूसरी तरफ से घिसेगा और उसकी लाइफ हमें पूरी मिल जाएगी। क्योंकि अलाइनमेंट का इतना ज्ञान नहीं था, अलाइनमेंट लोग इतनी नहीं कराते थे और टायर को उलट पलट करके उसकी जब तक बाल की खाल तक न निकल जाए तब तक उसको चलाते रहते थे। तो बाल की खाल ना निकालनी पड़े इसके लिए हमें टायर रोटेशन करना बहुत ज़रूरी है। टायर रोटेशन से क्या होता है कि मान लीजिए हमारा टायर आगे से घिस रहा है किस एंगल पर और उसे हम पीछे कर देंगे या दूसरी जगह शिफ्ट कर देंगे तो वो इस एंगल पर नहीं घिसेगा, दूसरे एंगल से टायर घिसेगा, जिससे हमारा जो टायर की घिसाई है वो बैलेंस हो जाएगी और हमारे गाड़ी के टायरों की लाइफ हमें ज़्यादा मिलेगी। इसके बाद तीसरा जो रीज़न होता है टायर घिसने का वो होता है लोड। हमारा टायर किसी भी एंगल पर चल रहा है और उस पर लोड कितना पड़ रहा है। अगर मान लीजिए टायर का कैम्बर आउट है माइनस में तो उस पर अंदर की साइड लोड पड़ेगा और अंदर की साइड कितना लोड पड़ेगा वो डिपेंड करेगा हमारे लोड पर कि हमारा लोड कितना उस पर पड़ रहा है। जितना लोड ज़्यादा होगा टायर पर उतना ही उस एंगल पर ज़्यादा फ्रिक्शन होगा और टायर जल्दी घिसेगा। तो हर टायर के पर लोड इंडेक्स लिखा रहता है, स्पीड लिखी रहती है, वो सारी चीज़ उसमें लिखी रहती है कि इस टायर पर पर्टिकुलरली कितना लोड आप दे सकते हैं जिससे हमारा टायर सेफ चलेगा। अब इसके बाद जो चौथा कारण होता है वो हमारा होता है स्पीड का।
स्पीड का, कि टायर किस एंगल पर चल रहा है, कितना लोड लेके चल रहा है और कित कितनी स्पीड में चल रहा है। टायर की जितनी स्पीड होगी उतना ही उसमें ज़्यादा फ्रिक्शन होगा, टायर का टेम्परेचर उतना ही ज़्यादा बढ़ेगा और टायर रबड़ पार्ट है तो गर्म होके जल्दी घिसने लगता है, इसलिए ज़्यादा स्पीड में टायर जल्दी गर्म होता है और जिस जो भी टायर का एंगल आउट होता है उस हिसाब से वो जल्दी घिसने लगता है। तो इसीलिए स्पीड को हमें मेंटेन करके चलना चाहिए जिससे टायर गर्म ना हो ज़्यादा और उसी हिसाब से हम टायर की जो लाइफ है वो बढ़ा सकते हैं। इसके बाद पांचवा जो रीज़न होता है वो होता है टायर एयर प्रेशर, यानी टायर एयर प्रेशर भी बहुत मायने रखता है टायर की घिसाई में। टायर जल्दी घिसने का कारण काफ़ी माना जाता है एयर प्रेशर के ऊपर, कि जब हम अगर रिकमेंडेड प्रेशर रहते हैं रखते हैं अपने टायर में और वो उसका एंगल सही होता है तो हमें अपने टायर की पूरी लाइफ मिलती है। अगर हम टायर में एयर प्रेशर ज़्यादा रखेंगे तो हमारा टायर का जो टॉप एरिया है, मान लीजिए ये टायर है तो टायर का जो ऊपर वाला हिस्सा है ये जल्दी घिसने लगता है, क्योंकि ज़्यादा हवा होगी तो इसका जो शेप है वो डी शेप हो जाएगा, ऊपर से ऐसे हो जाएगा, तो इस वाले हिस्से पर ज़्यादा लोड पड़ेगा टायर के हिस्से, तो बीच से टायर जल्दी घिसने लगेगा। वहीं हमारा अगर टायर में एयर प्रेशर कम है तो हमारे जो टायर का शोल्डर है उस पर लोड ज़्यादा रहेगा, यानी ये चीज़ नीचे को दब जाएगी और ये उभरी हुई रहेगी, इससे ये वाले जो शोल्डर है हमारे जल्दी घिसने लगेंगे। तो टायर में एयर प्रेशर जितना स्टैंडर्ड है वही रखें और उसी हिसाब से उसको मेंटेन करके रखें। इसके बाद जो छठा जो रीज़न होता है, सबसे आखिर वाला जो रीज़न है वो है हमारी ड्राइविंग हैबिट, यानी हम अपनी गाड़ी को कैसे चलाते हैं, किस कंडीशन में चलाते हैं, ज़्यादा ऑफ रोडिंग चलाते हैं या ज़्यादा स्पीड में चलाते हैं या स्पीड एकदम से एक्सेलरेट करते हैं, एकदम से ब्रेक लगाते हैं। तो हम ज़्यादा एक्सेलरेट करेंगे एकदम से, उतना ही फ्रिक्शन टायर पर ज़्यादा होगा, फिर ब्रेक लगाएंगे फिर उस पर फ्रिक्शन पड़ेगा, तो उससे भी हमारा टायर उसी हिसाब से घिसेगा। तो दोस्तों ये कुछ कारण थे टायर घिसने के जो आज मैंने आपको बताए। अगर आपको इसमें से कोई भी और सवाल पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, या आपको इसके अलावा और रीज़न पता है तो वो भी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी है कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अगर अच्छी लगे तो, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।